हेलो स्टूडेंट, स्वागत है ये हमारा लेक्चर नंबर एट में। ये लेक्चर में सबसे पहले मैं माफ़ी के साथ शुरू करता हूँ, जो कि दो या तीन दिनों के बाद आ रहा है। तो मैं कोशिश करूँगा कि कल दोपहर या कल शाम तक दो से तीन वीडियो और आ जाए और जो लेक्चर मिस हुआ वो कंटिन्यू कर जाए। ये हमारी कुछ पर्सनल प्रॉब्लम थी जिसके वजह से मैं लेक्चर लेके नहीं आ पा रहा था। तो आइए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। ये हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, जिसमें हम लोग दोस्तों आज बात करेंगे कि अध्यापक वह है तो कैसे अध्यापक को क्या होना चाहिए, अच्छा अध्यापक आप मानते हैं। तो आप अब देखिए, जितना हम बेसिक कंसेप्ट बता सकते हैं उससे आप यहाँ पे पता लगा सकते हैं। तो मेधावी व परिश्रमी हो, वह अपने विद्यार्थियों के सच्ची लगन रखता हो, या फिर सदा ज़मीन व्यतीत करता हो, अपने विषय में सोचता हो, तो ये इसका आंसर बी सही है, आप खुद ब खुद समझ सकते हैं। नेक्स्ट है कि आप यहाँ पे बस देखते चलिए, थोड़ा मैं जल्दी कर दूंगा क्योंकि आंसर इसमें हम पहले ही मार्क कर चुके हैं। तो शिक्षा के प्रचार एवं प्रसार से क्या होता है, लोकतंत्र मजबूत होता है, बात सही है। अंधविश्वास में कमी आती है, तो ये तो और ज़्यादा बात सही है। आर्थिक विकास दर बढ़ती है, तो ये भी बात सही है, यानी कि ये सभी। नेक्स्ट वन अगर हम लोग बात करें शिक्षण क्या है, तो शिक्षण क्या है दोस्तों, तो शिक्षण एक कौशल है, एक कला है, एक क्रिया की मात्रा, एक तपस्या है। तो शिक्षण क्या है, एक कौशल है, ये इसके बारे में हम पहले बात कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर हम लोग बात करें तो कह रहा है कि विद्यालय के सभी कार्यक्रम में भाग लेना चाहिए। हाँ, तो इससे क्या होता है, तो ये भी क्वेश्चन हम आपको बता चुके हैं, इसका कंसेप्ट। सीखने का अवसर मिलता है, बिल्कुल बात सही है। व्यक्तित्व का विकास होता है, तो बिल्कुल ये भी बात सही है। आत्म आत्मविश्वास के विकास में सहायक मिलता है, तो हाँ ये भी सही है। आप जब जाके कहीं स्टेज पे बोलते हैं तो आप, आपका आत्मविश्वास बढ़ता है, तो ये सभी सब आंसर इसका सही होगा। विद्यालय में खेलों के आयोजन का उद्देश्य क्या होता है, तो छात्राओं को किसी कार्य में लगाना पहला, शरीर को हिष्ट पुष्ट बनाना, प्रतियोगिता प्रतियोगी खेलों के लिए तैयारी करना, तैयारी लिखा हुआ है वो, बालक का सर्वांगीण विकास करना। तो आंसर नंबर डी होगा कि विद्यालय में खेल का मुख्य उद्देश्य जो होता है बालक का सर्वांगीण विकास करना। सभी बच्चों की एक ही समस्या है तो आप उनकी समस्या का समाधान करते हैं, तो सभी बच्चों का एक ही जब समस्या है तो हम सामूहिक ढंग से समाधान कर देंगे। एक प्रभावी अध्यापक के लिए आवश्यक नहीं मानते हैं, तो क्या आप आवश्यक नहीं मानते हैं, तो वैसा पर अध्यापक जो सिर्फ दंड दे, तो बाकी आप ऑप्शन पढ़िएगा तो देखिएगा, सिर्फ दंड देने वाला अध्यापक को हम प्रभावी नहीं मानेंगे। निःशुल्क और अनिवार्य प्राइमरी शिक्षा लागू होने के फलस्वरूप क्या हुआ, अच्छा बालकों में साक्षरता दर बढ़ी है, बालक में यहाँ दोनों से रिलेट कर रहा है, बॉयज और गर्ल्स दोनों के लिए, बालक में सबको आज कंसीडर कर लिया जाता है। ग्रामीण क्षेत्रों में साक्षरता दर बढ़ी है, ये भी बात सही है। देश में साक्षरता बढ़ी है, तो ग्रामीण क्षेत्रों में बढ़ी गई तो देश में भी बढ़ेगी, यानी कि ये चारों ऑप्शन सही है। विद्यालय में अनुशासनहीनता उत्पन्न होने से का कारण आप क्या मानते हैं, तो शिक्षा प्रणाली में विषमता, अध्यापकों में जिम्मेदारी का अभाव, गरीबी और बेरोजगारी, शिक्षा पदाधिकारियों के आए दिन बदलाव। तो डी नंबर से कोई मतलब नहीं, ऐसा नहीं शिक्षा पदाधिकारी के बदलाव से क्या होगा, वो डायरेक्टली स्कूल से कंसर्न नहीं होता है। बच्चे और टीचर एक दूसरे से कंसर्न होते हैं, तो इसका आंसर बी होगा, जो अध्यापक हैं वो अपनी जिम्मेदारी का निभाव नहीं कर पा रहे हैं, निभा नहीं पा रहे हैं। नेक्स्ट है ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड किससे रिलेटेड था, तो मिड ये प्राइमरी स्कूल के शिक्षक से रिलेटेड था, ये बी नंबर में टिक लगा हुआ है, इसको ध्यान रखिएगा।
किसी व्यक्ति का चरित्र पर सबसे ज़्यादा प्रभाव किस चीज़ का होता है? विद्यालय परिवेश का, छात्रावास के परिवेश का, मित्रों के साथ रहने का और पारिवारिक परिवेश का। तो इसका जो आंसर होगा पारिवारिक परिवेश का सबसे ज़्यादा इस पर प्रभाव पड़ता है। नेक्स्ट है, आप परीक्षा के दौरान कक्षा निरीक्षक का कार्य कर रहे हैं, ठीक है, मान लेते हैं। तो उस विद्यालय में प्रधानाचार्य का पुत्र भी परीक्षा दे रहा है, तो यदि वह अनुचित कार्य करता है, मतलब चीटिंग करता है, तो आप क्या करेंगे? उसे अनदेखा करेंगे? नहीं, ऐसा तो नहीं करेंगे। परिणाम के परिवाह किए बिना अनुचित साधन का प्रयोग नहीं करने देंगे। हाँ, तो ये थोड़ा सही लग रहा है, आगे भी पढ़ लेते हैं हम, क्योंकि आपको सिखाएं कि चारों ऑप्शन पढ़ना है। प्रधानाचार्य से परीक्षा के बाद शिकायत करेंगे, तब तक तो वो चोरी कर ही लेगा। उसे रोकने का साहस करेंगे, तो ये भी बात सही है, रोकने का साहस करेंगे। बी में भी वही बात कर रहा है, तो लेकिन बी में थोड़ा ज़्यादा अच्छा बात कर रहा है, इसलिए आंसर कौन सा सही होगा? बी होगा। नेक्स्ट है, क्या अभिभावक को अपने बच्चे को गृह कार्य करवाने में सहयोग देना चाहिए? तो हाँ, बिल्कुल देना चाहिए। तो बी और सी तो बिल्कुल गलत हो गया। अब टी सी डी में देखते हैं। हाँ, इससे बच्चे गृह कार्य अवश्य करके लाएंगे, तो हाँ बिल्कुल सही है, लाएंगे, लेकिन हम डी भी पढ़ते हैं। तो इससे अभिभावकों को अपने बच्चे के बच्चों की प्रगति का पता चलते रहेगा, तो हाँ डी नंबर उससे ज़्यादा सही है, क्योंकि हम डेली उसका होमवर्क में मदद करेंगे तो हमको पता चलेगा कि हमारा बच्चा कितना सीख रहा है। यदि कोई अभिभावक आपसे मिलने कभी नहीं आता है तो आप क्या करेंगे? बालक को दंड देंगे। अरे उसके उसके पिताजी नहीं आ रहे, उसके गार्जियन नहीं आ रहे, तो बालक को दंड क्यों देंगे? बालक पे ध्यान नहीं देंगे, नहीं ये भी बायस्ड हो गया। उसे स्वयं मिलने जाएंगे, हाँ ये कर सकते हैं। अभिभावक को लिखेंगे, हाँ तो इससे ज़्यादा एक्यूरेट हुआ। पहले एक्चुअल प्रैक्टिकली यही है कि हम सबसे पहले अभिभावक को पत्राचार करेंगे या फिर उसको कम्युनिकेट करेंगे फ़ोन के माध्यम से या किसी माध्यम से, तो ये आंसर ज़्यादा एक्यूरेट है। कक्षा नायक यानी मॉनिटर है ना, कक्षा प्रमुख का चयन समय अध्यापक को किस बात का ध्यान रखना चाहिए? छात्रों की वैदिक क्षमता को, छात्रों के अनुशासन के प्रति निष्ठा को, छात्रों के पसंद को और छात्रों के शैक्षणिक उपलब्धि को। तो बी नंबर ज़्यादा एक्यूरेट है। मॉनिटर का काम ही है क्लास क्लास को अनुशासन में रखे, तो अनुशासन के प्रति जिसकी निष्ठा ज़्यादा होगी उस बच्चों को चयन करने में हमको क्या देना चाहिए? प्राथमिकता देनी चाहिए। एक ही कक्षा में पढ़ने वाले बच्चों की उपलब्धियां भिन्न भिन्न पाई जाती है, यानी कि कोई फेल हो जाता है, कोई पास हो जाता है, कोई टॉपर कर, करा जाता है। तो अध्यापकों के शिक्षण में कभी नहीं, ऐसा थोड़ी ना है, कोई बच्चा पढ़ रहा है कोई बच्चा नहीं पढ़ रहा है तो अध्यापक के शिक्षण में कमी तो नहीं होगा, वो आखिर पढ़ाता होगा तभी तो कुछ बच्चे पढ़ रहे हैं। परिवेश में भिन्नता का होना, तो हो सकता है हाँ कि उसके घर में परिवेश में भिन्नता है। बच्चों के श्रम तथा एकाग्रता में भिन्नता होना ठीक ही है। और कह रहा है जन्मजात योग्यता में अलग अलग होना, तो ये ज़्यादा सही है कि बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं बचपन से ही पढ़ने में बहुत ज़्यादा तेज़ होते हैं और बहुत ज़्यादा कमज़ोर भी होते हैं, तो ये माइंड पे डिपेंड करता है कि कौन बच्चा कैसा पढ़ता है। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन ज़्यादा सही है कि यह क्या कह रहा है, भिन्नता पाई जाती है बच्चों की उपलब्धता में, जो भिन्नता पाई जाती है वो डी नंबर एक्यूरेट ज़्यादा है, क्योंकि बहुत बच्चे मेहनत भी करते रहते हैं तब भी नहीं समझ पाते हैं। आप देखे होंगे अक्सर अपने साथ वाले बच्चों को पढ़ने वाले में। नेक्स्ट है, अध्यापक अध्यापिकाओं की प्रतिष्ठा का एवं मान में काफ़ी गिरावट आई है, इसका मुख्य कारण क्या है? हाँ, मतलब आज के दिनों में देखते हैं टीचर को वैल्यूज़ कोई नहीं देता है, इसका मुख्य कारण क्या है? उनकी ट्यूशन की लालची प्रवृत्ति, उनके आचरण में गिरावट, उनकी शिक्षा के प्रति लापरवाही। तो पहला और दूसरा तो सही है, आचरण भी थोड़ा टीचर का बदल गया है, वो शिक्षा के प्रति लापरवाह भी हो गए और ट्यूशन की लालची प्रवृत्ति भी इसमें मोर कारगर है। तो ये तीनों आंसर सही है। तो ये बड़ा मज़ेदार क्वेश्चन आज का है हमारा। ये आज के ट्यूशन के आज के परिप्रेक्ष्य को बता रहा है, आज के शिक्षण परिप्रेक्ष्य को ये जो क्वेश्चन है ना भली भांति उजागर कर रहा है ना, ऐसा हम आप देख रहे हैं और काम भी वही कर रहे हैं। नेक्स्ट है, कक्षा में छात्र छात्राओं का ध्यान विकसित करने के लिए आप क्या करेंगे? तो छात्र छात्राओं को में जिज्ञासा का विकास करेंगे। हाँ ये बात सही है, अगर जिज्ञासा बढ़ेगा तो अपने आप बातचीत क्या करेगा, वो वार्तालाप करेगा आपसे। तो ध्यान को विकसित करने के लिए यानी कि वो बात कैसे सोच सके, है ना, किसी कंसंट्रेट किसी चीज़ पे करे तो उस पर क्या करे, उसके प्रति जिज्ञासा को बढ़ाइएगा। आप क्लास में बैठते होंगे और कभी जब आपका जिज्ञासा बढ़ जाता होगा कुछ चीज़ को समझने का, तो आप टीचर को अच्छे से कॉन्सेंट्रेट होकर सुनने लगते होंगे। ये आप अपने आप पे एनालिसिस करिए। एक शिक्षक को ज्ञान का अलावा, ज्ञान के अलावा अपने विद्यार्थियों को और क्या सिखाना चाहिए? तो लक्ष्य लक्ष्य प्राप्ति के लिए अथक प्रयास, विपरीत परिस्थितियों में में भी संयम एवं संतुलन न खोना, समय का सदुपयोग, ये सभी। तो ये डी नंबर ऑप्शन सही है, टीचर को सब तरह का ज्ञान देना चाहिए। बच्चों की शिक्षा का यह में यह अधिक आवश्यक है कि बच आवश्यक है। अच्छा, बच्चों की शिक्षा में यह अधिक आवश्यक है, क्या आवश्यक है? कि बच्चों को गलत काम करने के लिए दंडित किया जाए, तो दंड वाला तो पहले ही हटा देना है। बच्चों को सही आदतें डाली जाए, हाँ बिल्कुल सही है। बच्चों को पर्याप्त समय दिया जाए, ये भी सही है। बच्चों को सर्वांगीण विकास हो, तो ये ज़्यादा सही है, ऑप्शन नंबर डी। और ये आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, किसी छात्र को आप श्रेष्ठ मानेंगे? तो हाँ ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, किस छात्र को आप सबसे अच्छा मानेंगे? जो शिक्षक को सम्मान दे और उनकी आज्ञा माने, तो ये तो ऐसा होना ही चाहिए। लेकिन श्रेष्ठ पूछा है, ये चारों में सही कौन है? जो सुशील और शर्मीला हो और अनुशासन में रहे, ये भी सही है। जो शिक्षा ग्रहण करने में और अध्ययन में रुचि रखता हो, तो ये ये ज़्यादा सही है। अगर वो शिक्षा ग्रहण करने में और अध्ययन में रुचि रखेगा तो वो सारा काम अपने आप सीख जाएगा। तो वो नियमित पाठशाला भी आएगा, तो चार नंबर का भी हमको सी में कुछ क्लू मिल रहा है, तो आंसर नंबर सी सही होगा। तो आज के लिए इतना ही क्वेश्चन, और लास्ट तक जब आप आ ही गए हैं तो हम आपको आज के लिए सॉरी आपको बोलते हैं, ठीक है। और हम one to two lecture extra nine and ten कल इवनिंग तक हम क्या करेंगे, लेके आएंगे। और रात में जो ग्यारह बजे दस बजे डेली वीडियो आता है वो पार्ट नंबर हमारा क्या होगा, इलेवन होगा, ये आप ध्यान रखिएगा। तो हम कुछ पर्सनल प्रॉब्लम की वजह से लेक्चर नहीं लेके आ रहे लेके आ पा रहे थे, तो उसके लिए दोस्तों हम आपसे क्या करते हैं, सॉरी। और यहाँ तक देखने के लिए थैंक यू. तो आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।